यह वीडियो दो कंपनियों की आँख खुलने के लिए है क्रिप्या इनके फैंस इसे दिल पे ना ले और ये वीडियो इंजॉय करें धन्नवाद लेना है कौन चालो यार बहुत कंफ्यूजन हो गई आज कल इतने ज्यादा ओप्शन हो गए इतनी सारी कंपणी समझ में नहीं आ रहा कौन सा लिया चाहिए लैप्टॉप आपको लेना है आप इतना कंफ्यूज को भाई वी आजे नंबर वन कंपनी इन इंडिया आप अभी सब्सक्राइब कंफ्यूज आओ हमारा लाप्टॉप ले लो ओ भाई कौन सा हुए में जी रहे ने में माइनस मची सेल चल लिया अपना सेल बचा लो सालों बन से लेके लाश्ट तक की अगा रेस हो ना कि वन से लाश्ट पर पहले कौन आएगा उसमें भी तुम नंबर वन अरे भाई मुझे कोई भी आरा के रहा आ जाता है कॉंप्टीशन लगाने मतलब क्या तुम लोग जब आये भी नहीं थे ना इंडिया में एंट्री भी नहीं लिए थे ना लैप्टॉप बेजने के लिए तब से हम लोग बेज बीरों नंबर वन पर बने हुए अरे बव गई है तुम लोगों के तरह माइनस में जा रहे है माइनस 35% है भाई कुछ तो सरम कर लो अभी भी टाइम है भाई कुछ तो सुनलो लाप्टॉप नहीं बनाते ना भाई हमारे लापटॉप एक ही तो निकलते हैं साल में लेकिन वह इनवेटिव होते हैं तुम्हारी तरह हम कुछ भी डिफेक्टिव पीस बनाते हैं नहीं इन्नोवेशन जरूरी होता है और हम तो अपने कंपणी में फॉल भणिया बनाते ह हारी हर गेमिंग लापटॉप बनाते हैं हर थरीके का लापटॉप बनाते हैं चुप दोनों चुप तुम भी जो अब मैं बोलूँगा अब एक कस्टमर बोलेगा और कस्टमर को तुम दोनों सुनोगे इस बाट विल इतर्मिन हो इस ट्रॉंगेस्ट वाट्स एंद फॉर नमस्कार भाई अबैनों मेरा नाम शुवांका सिंग स्वागत आपका मिस्टर आउसम शो की एक नई वीडियो पर और आज इस वीडियो में भाई तकड़ा कंपेरिजन होगा अजूज वसस एच्पी और गारेंटी देता हूं कि वीडियो के आखर तक एक विनर जरूर डि कर दीजेगा अगर आपको ऐसी और भी वीडियो देखती रहनी है और अगर यह वीडियो पसंद आई ही तो प्लीज एक लाइक कर दीजेगा और नोटिफिकेशन बेल को और प्रिकेशन देगा वनना तो यह नोटिफिकेशन देने से रहा है तो कंपरेजन सब पहले हम क्वाल्टी भी दे देता है और जो इस्पेक्स होते हैं वो लगभक सिमिलर होते हैं तो मैं 30,000 के अंदर तो मैं सिंपल बोल सकता हूं कि एच्पी ही बेटर है अजूस के मुकाबले अजूस असल में समकता 30,000 के ऊपर है 30,000 के अंदर तक मैं मैं मुझे जादा कंपैरेजन नहीं करना मैं सीधा सीधा बोलता हूं एच्पी बेटर है हाँ अजूस का एक दो हजार चीपर मिलता है बट वो बहुत ज्यादा डिफरेंस क्रियेट नहीं कर देता प्लस मैंने अजूस का एक चीपर वर्जन वाला 27,000 का एक लापटॉप लिया भी था और वो मुझे मुझे ज्यादा बेटर पड़ता है तो एच्पी का लापटॉप मैं बोलूँगा कि 30,000 के अंदर बेटर है हाँ अब स्टोरी कहां चेंज होती है जब लापटॉप का प्राइस 30-50,000 जाता है 30-50,000 में अजूस का जो वीवो बुक सीरीज है यह एच्पी की जो पविलियन सिरीज है इसको इत्वम बीट कर देता है जो पविलियन सिरीज है यह क्या है कि एक ही जैसा दिखने वाला लापटॉप यह लगतार बनाते रहते हैं बनाते रहते हैं वालाप लगता है इनका एक लापटॉप 1.7kg के नीचे नहीं आता सिवाह स्प्टर और कुछ गिने 60 है वो भी तो इन सब को छोड़के बाकि यह जो पवेलियन के नॉर्मल लैप्टॉप्स होते हैं बहुत भारी-भारी दो-दो किलो के होते हैं डिब्बे जैसे लगते हैं और उसी जगा पर जो अजूस है वो इसकी जो वीवो बुक सीरियस है वो डिर्ड किलो के लैप्टॉ अच्छी होती है डिजाइन अच्छी होती है बट अब ऐसा लग रहा है खास करिये 2018 के बाद 2018 के पहले सुच्वेशन अलग थी 2018 के पहले भाई अजूस का भी घटिया था लेकिन और एच्पी का बेटर पड़ता था वट अब एच्पी उसी अपने पुराने डिजाइन पर टिका हुआ है बट अजूस का जो अब बेजल लेस्ट डिजाइन आता है बेजल लेस्ट स्क्रीन आती है वह तीस हजार के उपर सही चालू कर देते हैं अपना और अच्छे दिखना वाले लाप्टॉप आते हैं तो इस जगह पर अजूस क्लियर बिना निकलता है क्योंकि अच-धूस प्राइस रेंज के नहीं टेक पारा और इच्वी बहुत दूर तक नहीं टेक पाएगा आप क्योंकि क्या है कि अब जो आरोजी सीरीज है यह सब और और अच्छी गीमिंग सीरीज है और अच्पी की एक लौथी ओमें सीरीज है गेमिंग के लिए अब ओमें ए फुड़ी प्रीमियम में चली जाती ही 75,000 के नीचे ओमन तो मिलने जरा बाकी जिनका 50-60,000 का गेमिंग लापटॉप के लिए बजट होता है वो तो और जो it का जो gaming series है वो बटर लगता भी कि gaming के लिए पुरा इंहांस रहता हैं इसका गेमिंग के लिए उस सॉफ़्फ़्ट्वेयर भी रहता है अब hp pavilion series है उसी में gaming laptop उसमें डालना शुरू कर दिया है अभी जैसा मैंने अभी पिढ़ने पर वीडियो में बताया था लाप्टॉप था तो वो गेमिंग के लिए अच्छा था तो वो मैंने डाला हुआ था और काफी अच्छा लाप्टॉप है बट वही है कि AMD का प्रोसेसर डाल के दे दिया है अब क्या होदा है कि Intel का प्रोसेसर जो Intel 5 i5 9 Gen है वो AMD के Ryzen 5 से बेटर है बट अब HP वालों को लगा कि Ryzen 5 डाल के देना से ठीक है और मुझे यह बात HP की पसंद है कि अब वो भी कोशिश कर रहा है कि बजट में गेमिंग लाप्टॉप वो प्रोवाइड कर पाए 55,000 में 60,000 के अराउंड में गेमिंग लाप्टॉप देनी कि अब कोशिश कर रहा है उससे भी चल रहा है कि competition भाई अब हो गया है कि लोग बजट गेमिंग लाप्टॉप प्रिफर कर रहा है और अब मैं सीधा सीधा बात कर देता हूं स्टाटिस्टिक्स की जो मतलब मैंने काफी research की मुझे बहुत सारे उसमें reviews मिले सब्दी मिला तो मैंने काफी सारे देखे तो सबसे पहले तो ठीक है वाई HP आज भी नंबर वन टॉप ब्रैंड है इंडिया का और अभी भी 38 परसंट शेर उसने लिया हुआ है मार्केट का टोटल वही अजूस 5 परसंट था 2018 के राउंड में बट अब 15 परसंट मार्केट ले लिया है तो जो ग्रोथ थी HP तो अभी भी नंबर वन के पर जो ग्रोथ हुई है सेल्स में और अपने कस्टमर बिल्डप में वह अजूस की बाकी हर कंपणी से जादा चाहे लेनों हो चाहे एसर हो चाहे कोई भी कंपणी हो सब माइनस में थे अजूस एक लौता था जो प्लस 55 परसंट था और अजूस की लैपटाप की विक्री बहुत ज्यादा हो गई है और पहली बात दोनों चाहिना के नहीं है तो यह तो अच्छी बात है तो अजूस का यह बहुत एक मुझे इंप्रेस किया कि भाई यह लोग इतनी जल्दी ग्रो कर रहे है प्लस इनोवेटिव अब हो रहे है इनका जो की वोग सीरीज मेरे पास खुद अजूस का लैपटॉप ही रहा है एक अजूस का लैपटॉप तो यह मतलब मुझे ओके लैपटॉप लगा मतलब ठीक है काम चला हुए मैंने 45 का लिया तो ठीक है आज भी सही-साई चल ला है एक बीच में थोड़ी प्रॉब्लम आई थी बट सही हो गया सर्विस मैंने करवा ली इसकी ठीक हो गई उसके अभी वीडियो आप देख सकते हैं आई बेटन में में डाल कूंगा उसमें भी देख सकते हैं कि मैंने जो सर्विस पर अपना एक्स्पीरियन्स बता है तो सर्विस पर थोड़ा कंपरेजन भी कर लेते हैं सर्विस का कुछ ऐसा हाल है आपर सेल वाली की कि मतलब इन कंपनी को पता नहीं क्या प्रॉब्लम है कस्टमर से अगर आप कुछ कस्टमर हो और आप जा रहे हो लैपटॉप लेके अपना कि मेरा भाई खराब हो गया है यह आप को ही दोशी ठहराने की कोशिच करेंगे कि आप अपने खराब किया होगा या आप सही कुछ हुआ होगा मतलब कस्टमर एक क्रिमिनल हो जाता है उनके लिए और वो लोग बुट्टिम हो जाता है तो यह चीज मुझे अच्छी नहीं लगती इनकम पेस की मतलब करने के बचाए आप कस्टमर ही पर ब्लेंड कर देते हो और अपने आपको बचने की कोशिश करते हों कि आपको करना ना पड़े कुछ तो यह सब कंपनी का मुझे अच्छा नहीं लगता और सही बताओ तो दोनों कंपनी इसमें बहुत विकार है आप्टा सेल्ग सर्विस में मैंने उनके रिवीउस पढ़े दोनों को बैड रिवीउ तो मुझे यही था कि इन लोगों को एक अपना रखना चाहिए कि या जब आपना लैप्टॉप इतने महनत से बेस दे रहे हो मतलब बना रहे हो सब कर रहे हो अपने कस्ट्रमर बिल्डप कर रहे हो सब बुलार होगी यह आपका लैप्टॉप लोग यह लो बट आप जब बार बेस दे रहो तो उसके बाद आपको कस्ट्रमर का वही नहीं कि कस्ट्रमर आपका लैपटॉप यूज कर रहा है कि नहीं वह आपको फासले के भी आ तो भी आप उसका चेक करने से रिप्यूज कर रहे हो तो यह सब चीजे मुझे थोड़ी खराब लगती हैं तो हाँ देखो clear winner तो इसमें अजूज है इस वक्त फिलाल क्या कि growth और जो laptop के विक्री है प्लस अपना gaming laptop बनाए तो इसके बाद अपना customer इन्होंने build-up किया है यह तो सही में remarkable है बट भही है कि after sales service एक customer के लिए मेरे में देखो मेरे में YouTube में laptop से related अगर मैं video डालता हूं तो comments में पक्का ऐसे comment जरूर मुझे मिलते हैं कि इसकी after sales service कैसी है इस company की after sales service कैसी है तो यह customer के लिए बहुत important होता है क्योंकि एक normal customer जो होता है 245,000 का अगर उसका budget है तो भाई उसके लिए बहुत होता है उतने में वो चाहता है कि उसको एक ऐसा laptop मिल गया है मतलब वो उसके पीन साल कम से कम वो चला पाया बिना किसी दिक्कत के दिक्कत हो तो company उसकी मदद कर एसा नहीं कि company एक बार उसे बेज दी फिर उसके बाद मेरे लिए एक छोटी सी एडवाइस है और customer as a customer ही मैं बोला हूं कि कि आप बहुत टाइम से इंडिया में हो आप number one पर बने हुए बहुत आप पर customer trust करते हैं कि आपके sales service अच्छी होगी आपके laptop बढ़िया होंगे कुछ तो समस्ते ही नहीं बाकि किसी और laptop को सूचते है तो आपने यह trust built किया है तो इस trust को maintain रखिए और इस trust पर खड़े होतर यह आप premium laptop बेस तो रहे होगा premium service नहीं दे रहे तो इस चीज़ का भी धियान रखी कि आज सकल after sales service बहुत माइने रखती है customer के लिए आज सकल कि हमेशा से माइने रखती है अगर आप service नहीं दोगे तो बात रही अजूस की तो भाई आप भी बहुत चुदरे होए नहीं हो बस आप यहां पर better थे तो इससे कोई यह नहीं होता कि आप में कोई कमी नहीं है आप में भी कमी है आपको भी अपना service जो है वह आपको better करनी पड़ेगी आपको ऐसी guarantee warranty देनी पड़ेगी कि आप laptop तु दिला देंगे तो दुबारा उनको नहीं दिला सकते हो तो यह बात आपको समझनी पड़ेगी खासकर इंडिया जैसे देश में यहां आप कीड़ी करों को फिट जाओ गया वैसे बाकी मैं भूल गया सबको बोलना कि happy independence day वैसे कल था लेकिन क्या जा रहा है independence तो हो गई अब प्लीज इसे लाइक कर दिजेगा बताईएगा कि आपको मेरा suggestion opinion और comparison कैसा लगा आपका खुद का कोई suggestion opinion होगा तो मुझे जरूर बताईएगा आपको कोई experience होगा तो जरूर बताईएगा और कोई वीडियो की request होगी तो जरूर कमेंट में बोल दिजेगा मैं बना दूंग चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब भी कर दिजेगा notification all कर दिजेगा आपको notification आती रहेगी अपने आपको स्वस्त रखी हमें भड़ा स्वस्त रखें लीजे भाई लाइक दबाके और इसके साथ चलते हैं जय है भारत हैपी इंडेपेंडेंस मजे करो थाई लोग मजे करो हुआ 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 है